Hello students, YouTube channel Socio Classes में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में history and culture of Punjab subject के MOSTIMPORTANTQUESTIONS डिस्कस करने जा रहे हैं। ये BA 1st SEM के लिए है, जो एग्ज़ाम DECEMBER 2023 में होने हैं। Name of the paper is history and culture of Punjab from the earliest times to pre Mauryan period. ये हिंदी मीडियम में हम डिस्कस कर, कर रहे हैं। इससे पहले English मीडियम में ये वीडियो अपलोड कर दिया गया है। इसके मैक्सिमम मार्क्स 50 हैं, जिसमें से 45 मार्क्स का थ्योरी पेपर है, 5 मार्क्स की इंटरनल असेसमेंट कॉलेज की तरफ से लगाई जाएगी। टाइम 3 घंटे का है। Answer any 5 questions out of 10 of the following in 25 to 30 words is. सबसे पहले सिलेबस के अकॉर्डिंग ही शॉर्ट क्वेश्चंस आएंगे पेपर में। 10 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें से 5 का आपने आंसर देना होगा। एक एक नंबर का ये क्वेश्चन का आंसर होगा। ये क्वेश्चंस इस तरह से हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। इससे पहले ये भी बताना चाहेंगे कि इसके अलावा बाकी सारे सब्जेक्ट्स के MOSTIMPORTANTQUESTIONS के वीडियो यहीं पे मिल जाएंगे। सभी क्लासेस के MOSTIMPORTANTQUESTIONS डाले जा रहे हैं, जिसमें शॉर्ट क्वेश्चंस भी हैं, लॉन्ग क्वेश्चंस भी हैं, और इसके अलावा सिलेबस का वीडियो भी मिल जाएगा। Punjabi Compulsory और sociology के पूरे सिलेबस के आपको वीडियोस, अ, LECTURES मिल जाएंगे, वहाँ से आप अपने पेपर की तैयारी कर सकते हो। बाकी इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। हाँ जी, क्वेश्चन इस तरह से हैं। सबसे पहले है पंजाब की प्रमुख 5 नदियों के नाम लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, त्रिपिटकों के नाम लिखिए। एंड देन त्रिपिटक क्या है। And then sir John Marshall कौन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऋग्वेद में कितने मंडल हैं। एंड सुदास कौन था, पाणिनि कौन थे। कास्ट शब्द, जाति शब्द की उत्पत्ति के बारे में लिखिए। अम्बी कौन था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिकंदर की मृत्यु कब और कहाँ हुई। एंड देन उत्तर वैदिक काल की 2 महिला विदुषी के नाम बताइए। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, पंजाब को भारत का प्रवेश द्वार क्यों कहा जाता है। एंड देन उत्तर पश्चिमी सीमांत के 2 महत्वपूर्ण दरों के नाम बताइए। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, ऋग्वैदिक युग में पंजाब को किस नाम से जाना जाता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, हड़प्पा की खोज किसने और कब की। एंड देन 4 वर्णों के नाम बताइए। नेक्स्ट, जाति व्यवस्था के 2 दोष लिखिए। एंड देन धृतराष्ट्र कौन थे। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, अलेक्जेंड्रा के भारत पर आक्रमण के 2 आर्थिक प्रभावों का उल्लेख करें। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, सिकंदर के भारत पर आक्रमण के 2 राजनीतिक प्रभाव बताइए। एंड नेक्स्ट, हड़प्पा संस्कृति की खोज से जुड़े 2 पुरातत्वविदों के नाम लिखिए। एंड देन पंजाब में 2 स्थानों के नाम बताइए जहां हड़प्पा संस्कृति के अवशेष मिले हैं।
एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्य के चार वेदों के नाम बताइए, इनमें से कौन सा सबसे पुराना है? नेक्स्ट क्वेश्चन, उन चार कारणों का उल्लेख करें जिनके कारण जाति व्यवस्था का विकास हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के दो महान महाकाव्यों के नाम लिखिए तथा उनके लेखकों के नाम भी लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन दो नदियों के नाम बताइए जो पोरस साम्राज्य की सीमा बनाती हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, पंजाब को दिए गए चार प्रसिद्ध नाम क्या थे? नेक्स्ट, सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता क्यों कहा जाता है? एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, पुराण कितने हैं? ऐसे किन्हीं चार पुराणों के नाम बताइए जो इतिहास के स्रोतों के रूप में महत्वपूर्ण हैं। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन, सभा और समिति क्या थे? एंड then महाकाव्य शब्द से आप क्या समझते हैं? भारत के दो महान महाकाव्यों के नाम लिखिए। एंड नेक्स्ट है, पंजाब की किस नदी ने सिकंदर को वापस लौटाने का फैसला किया और क्यों? एंड नेक्स्ट, पोरस कौन था? सिकंदर की मृत्यु कब और कहाँ हुई? महाकाव्य युग में वर्णित चार शहरों के नाम बताइए। एंड नेक्स्ट, पेटापोटामिया शब्द की व्याख्या करें। एंड then वेदों पर एक टिप्पणी लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुद्रा शास्त्रीय साक्ष्यों पर टिप्पणी करें। एंड नेक्स्ट, गोपथ शब्द की व्याख्या करें। एंड then पशुपति मोहर पर एक टिप्पणी लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्य आक्रमण सिद्धांत पर टिप्पणी करें। एंड then जनपद शब्द की व्याख्या करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामायण के लेखक कौन हैं? विदत्त शब्द की व्याख्या कीजिए। किन्हीं दो वैदिक देवियों के नाम लिखिए। एंड नेक्स्ट, हड़प्पा पर एक टिप्पणी लिखिए। राखल शब्द बनर्जी, राखल दास बनर्जी कौन थे? एंड then पुरालेखीय स्रोतों पर टिप्पणी करें। एंड नेक्स्ट, गोपी शब्द की व्याख्या करें। एंड then महान स्नानघर पर एक टिप्पणी लिखिए। नेक्स्ट है, सप्त सिंधु शब्द की व्याख्या करें। नेक्स्ट, अश्वमेध यज्ञ पर टिप्पणी कीजिए। एंड then वरुण शब्द की व्याख्या करें। महाभारत के लेखक कौन हैं? एंड नेक्स्ट है, वैदिक देवता अग्नि पर एक टिप्पणी लिखें। नेक्स्ट क्वेश्चन, दस्यु कौन थे? एंड देन आश्रम क्या थे? चांडाल किसे कहा जाता था? एंड देन रामायण किसने लिखी? नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे लंबा महाकाव्य कौन सा है? एंड देन पोरस के साम्राज्य के बारे में आप क्या जानते हैं? गंधारी कौन थी? एंड नेक्स्ट, गढ़ी योजना का युद्ध कब और किसके बीच लड़ा गया था? ये शॉर्ट क्वेश्चन थे स्टूडेंट्स, टेन में से फाइव का आंसर आपने देना होगा, एक एक नंबर का है और लॉन्ग क्वेश्चन टेन मार्क्स का है। ये शॉर्ट क्वेश्चन आपके पूरे सिलेबस में से कहीं से भी आ सकते हैं, लेकिन लॉन्ग क्वेश्चन है जो हर एक यूनिट में से दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे और एक का आपने आंसर देना होगा। ये लॉन्ग ऐसे टाइप क्वेश्चन है, टेन मार्क्स का। ये क्वेश्चन फर्स्ट यूनिट में इस तरह से हैं। पंजाब की भौतिक विशेषताओं के बारे में आप क्या जानते हैं, विस्तार से व्याख्या कीजिए। एंड नेक्स्ट है, पंजाब के इतिहास पर भौतिक विशेषताओं के प्रभाव का वर्णन कीजिए। एंड नेक्स्ट है पुरातात्विक स्रोतों पर एक निबंध लिखिए। एंड then पंजाब के प्राचीन इतिहास के साहित्यिक एवं पुरातात्विक स्रोतों का वर्णन करें, साथ ही उनके महत्व पर भी प्रकाश डालें। एंड then हड़प्पा सभ्यता के बारे में आप क्या जानते हैं, इसकी सीमा और नगर नियोजन की मुख्य विशेषताओं पर चर्चा करें। एंड then हड़प्पा संस्कृति की नगर योजना पर एक विस्तृत टिप्पणी लिखिए। एंड नेक्स्ट मोहनजोदड़ो की नगर योजना पर एक निबंध लिखिए। ये फर्स्ट यूनिट के क्वेश्चंस थे। अब यूनिट सेकंड के आर्य के मूल निवास के संबंध में प्रमुख सिद्धांत क्या है, चर्चा करें करें। एंड नेक्स्ट ऋग्वैदिक युग के दौरान पंजाब के सामाजिक, धार्मिक और आर्थिक जीवन का वर्णन करें। एंड then हड़प्पा सभ्यता के लोगों के सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक जीवन का वर्णन करें। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन हड़प्पा समाज एवं धर्म पर एक निबंध लिखिए। एंड then हड़प्पा सभ्यता की बिक्री एवं विशेषताओं पर चर्चा करें। नेक्स्ट क्वेश्चन हड़प्पा सभ्यता के पतन के क्या कारण थे। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन उत्तर वैदिक आर्य के सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक जीवन का विवरण दीजिए। एंड नेक्स्ट है उत्तर वैदिक आर्य के राजनीतिक जीवन पर एक निबंध लिखिए। एंड then सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के सामाजिक, राजनीतिक और धार्मिक जीवन के बारे में आप क्या जानते हैं। ऋग्वैदिक आर्य की मुख्य विशेषताएं लिखिए। एंड then ऋग्वैदिक आर्य के सामाजिक एवं आर्थिक जीवन की चर्चा करें। ये यूनिट सेकंड था। अब यूनिट थर्ड जिसमें है जाति व्यवस्था की उत्पत्ति और विकास का विवरण कीजिए। एंड then जाति व्यवस्था की उत्पत्ति के लिए उत्तरदायी मुख्य कारण क्या थे, इसके गुण दोष बताइए। एंड नेक्स्ट जाति व्यवस्था की उत्पत्ति पर एक निबंध लिखिए। एंड then सिकंदर के आक्रमण की पूर्व संध्या पर उत्तर भारत की राजनीतिक स्थिति का विवरण दीजिए। एंड नेक्स्ट है रामायण और महाभारत युग के ऐतिहासिक महत्व पर चर्चा करें। एंड then महाभारत के ऐतिहासिक महत्व पर चर्चा करें। नेक्स्ट यूनिट फोर्थ जिसमें है वैदिक युग में महिलाओं की स्थिति का वर्णन करें। स्टूडेंट्स फोर्थ यूनिट में एक लॉन्ग क्वेश्चन होगा और साथ में मैप का क्वेश्चन होगा। दोनों में से आपकी चॉइस है, चाहे लॉन्ग क्वेश्चन करो चाहे आप मैप का क्वेश्चन कर सकते हो। दोनों ही टेन टेन मार्क्स के हैं। लॉन्ग क्वेश्चन में से ये क्वेश्चन आ सकते हैं, वैदिक युग में महिलाओं की स्थिति का वर्णन करें, ऋग्वैदिक एवं उत्तर वैदिक काल में महिलाओं की स्थिति का वर्णन करें, हड़प्पा समाज में महिलाओं की स्थिति पर निबंध लिखे, सिकंदर के पंजाब पर आक्रमण के राजनैतिक और सामाजिक प्रभाव पर चर्चा करें। और दूसरा है मैप का क्वेश्चन। ये अगर लॉन्ग क्वेश्चन नहीं आप करना चाहते तो मैप अच्छे से तैयार कर लो। इसमें से आपको जो प्लेसेस दिए गए हैं इन प्लेसेस में से आ, आपको कुछ प्लेसेस दिए जाएंगे जिनको आपने फिल करना होगा और दो के ऊपर आपने एक्सप्लेनेटरी नोट लिखना होगा। ये है प्लेसेस इस तरह से है: मोहनजोदड़ो, कोटला निहंग खान, संगोल, तक्षशिला, इंद्रप्रस्थ, कुरुक्षेत्र, हस्तिनापुर, हड़प्पा, बनवाली, पुरुषपुर, श्रीनगर, सांकला। ये थे आपके मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस। आप बेफिक्र होकर यहाँ से तैयारी कर सकते हो। क्वेश्चन मोल्ड करके डाले जा सकते हैं, उसको आपको समझना पड़ेगा और इसी में से ही आंसर होंगे, तो इसी को बड़े ध्यान से आपने तैयारी कर लेनी है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो, कुछ पूछना चाहते हो, कमेंट कर सकते हो और अच्छे से अपनी तैयारी करना। बाकी आपको बाकी सिलेबस के वीडियो भी यहाँ मिल जाएंगे। Thanks, good luck for your exam. I am sure you will do the best. God bless you. आपके मार्क्स कितने आते हैं और आपका पेपर कैसा होता है, कैसी तैयारी चल रही है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। Thank you so much. मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में।